अभी हाल ही में मैंने कुछ दर्शक जो है कमेंट करके पूछ रहे थे और कुछ ऐसी सोशल मीडियाज पर वीडियोस भी आ रही थी कि क्वांट म्यूचुअल फंड्स को डिफेम किया जा रहा था। आपको ये वीडियो Quant Mutual Fund के फेवर में नहीं है, लेकिन बहुत सारे दर्शकों ने, मैंने भी रिव्यूज किए हैं क्वांट के कई सारे म्यूचुअल फंड, पर्सनली मैं भी निवेशित हूं क्वांट के म्यूचुअल फंड्स में। तो हाल फिलहाल में ही मैंने क्वांट इसके स्मॉल कैप फंड्स के रिगार्डिंग कुछ डेटा शेयर किया था कि अभी इसकी परफॉर्मेंस कैसी है पिछले छः महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल, सात साल और सिंस इंसेप्शन। वो कंपैरिजन था बेंचमार्क के साथ भी और NIFTY 50 के साथ भी। तो उस पर काफ़ी आप लोगों ने, आपको समझ में आया और अच्छा लगा, आपने पसंद भी किया। उसी के साथ कई लोगों ने पूछा था कि मिड कैप और एक्टिव और बाकी के फंड्स का भी डेटा बताइए, क्यों उनमें भी बहुत सारे निवेशक जो है निवेशित हैं। तो Hello Everyone, राम राम, नमस्कार, मैं हिमाचल सिंह, आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज आपको बहुत ही सटीक जानकारी मिलने वाली है Quant Mid Cap Mutual Fund के बारे में कि इसकी टॉप होल्डिंग्स क्या है, कौन कौन से स्टॉक्स को वो जो प्रायोरिटी दी गई है, और अभी यदि देखें पिछले तीन महीने, छह महीने, एक साल, तीन साल जो भी ये पीरियड है और सिंस इंसेप्शन यदि आपने लमसम Investment किया होता, एग्जाम्पल लेंगे टेन थाउजेंड आपने एक बार लगाए तो फंड ने कितना बनाकर दिया है, बेंच मार्क ने कितने बनाए हैं और साथ ही निफ्टी ने कितने बनाए हैं। दूसरी तरफ जो स्मॉल कैप में भी मैंने आपको नहीं बताया था, ये तो लमसम वाला हो गया, मैंने वहां पर शेयर नहीं किया था डेटा, लेकिन टू बी मोर कॉन्शियस तो यहां पर मैंने ये भी ऐड कर लिया लमसम वाला। और साथ ही साथ आपको दस हजार रुपए की यदि आपने एसआईपी की है और अभी आपकी कंटिन्यू है, इससे आपको एक हेल्प मिलेगी। जो ये फ्रंट रनिंग वाली न्यूज इसमें चल रही थी उसका आउटकम तो अभी हमें क्लियर कट आते हुए दिखाई नहीं दिया है, लेकिन अभी आपको क्या करना चाहिए। अब ऐसा किसी भी एएमसी किसी भी स्कीम के साथ फ्यूचर में भी हो सकता है। आप यदि सोचोगे कि आज क्वांट से निकलकर मैं किसी और एक्स वाई जेड एएमसी में अपना पैसा डाल लूं तो क्या भरोसा है उसके साथ ऐसा नहीं होगा, उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हो सकता है, फ्रंट रनिंग हो सकता है, कुछ और डिस्प्यूट हो सकते हैं। तो इतना रिस्क तो आपको इक्विटी या फिर इक्विटी म्यूचुअल फंड में निवेश करते समय सोच समझकर कंटिन्यू करना पड़ेगा। और कई बार हमें निगेटिव रिटर्न पर भी अपना Investment कंटिन्यू करना पड़ता है, तभी तो लॉन्ग टर्म में पैसा बनता है। ठीक है, तो टॉप टेन इक्विटीज होल्डिंग देखेंगे इसकी, उसी के साथ आपको समझ में आ जाएगा कि ये टॉप टेन कंपनीज जो हैं, हो सकता है कुछ कंपनीज ऐसी भी होंगी जो स्मॉल कैप में भी आपको देखने को मिलेंगी, लार्ज कैप कंपनीज यानी कि स्मॉल कैप में भी हैं और मिड कैप में भी हैं। तो वो क्यों रखी जाती हैं? क्योंकि ग्रोथ भले ही कम मिले लेकिन एक स्टेबिलिटी, उतार चढ़ाव कम हो, स्टेबिलिटी वोलेटिलिटी को कम करने के लिए इस प्रकार की कंपनीज को ऐड किया जाता है। तो Quant Mid Cap Fund launch हुआ था 20 मार्च 2001 को। इसकी टॉप 10 होल्डिंग्स यदि देखते हैं, percentage to the NAV as per July 2024 का डेटा जो है, सबसे नंबर वन पर औरोबिंदो फार्मा, फार्मा ग्रुप की कंपनी है, परसेंटेज है 9.92%, ऑलमोस्ट आपका 10% के आसपास अच्छी खासी एलोकेशन इसमें रखी हुई है। दूसरे नंबर पर रिलायंस इंडस्ट्रीज जो कि नंबर वन पर थी शायद स्मॉल कैप फंड में, हाँ नंबर वन पर थी, 9.53%, साढ़े नौ परसेंट। देखिए दो मतलब गजब की कंपनी दोनों। औरोबिंदो फार्मा भी अच्छी कंपनी है, कुछ समय के लिए कंसोलिडेशन फेज में चल रही थी, तो जब इनको अपॉर्चुनिटी दिखी तो इनको अपने जो इसमें वैल्यू जो है बढ़ा दी है। तीसरे नंबर पर कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया 9.17%। इस स्टॉक के बारे में मैंने इंडिविजुअल रिव्यू करके आपके साथ शेयर किया था कि यदि 3 से 5 साल या उससे लॉन्ग टर्म के लिए आप किसी कंपनी को होल्ड करना चाहते हो तो ये यानी कि कंटेनर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया एक कंपनी वन ऑफ देम हो सकती है। आईआरबी इंफ्रा, ये स्टॉक भी इनकी होल्डिंग में काफी लंबे समय से है, 8.82% की होल्डिंग है। इसके बाद स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो कि बुक वैल्यू के आसपास कंपनी ट्रेड कर रही है। हाँ, लेकिन ऐसा स्टॉक नहीं है कि बहुत जल्दी दौड़ेगा, डिविडेंड भी अच्छा देती है कंपनी, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए कछुए की चाल से चलता रहेगा, आपके पैसे बन जाएंगे, नुकसान में जाने की संभावनाएं बहुत कम है। तो ये कोई वीडियो इंडिविजुअली स्टॉक स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन कुछ स्टॉक ही ऐसे दिख रहे हैं कि जिन पर कमेंट्री मैं ऑलरेडी आपके साथ पहले शेयर कर चुका हूं डेटा, तो इसीलिए मैंने बता दिया आपको। नेक्स्ट है मैरिको लिमिटेड, बहुत ही साइलेंट कंपनी, ऑयल में जो एडिबल ऑयल्स होता है बेस्ट कंपनी, ये भी स्लो एंड स्टीडी वाली कंपनी है। बहुत कम ऐसे <laughs> निवेशक होंगे जिनके पोर्टफोलियो में कंपनी आपको मिलेगी क्योंकि हाईलाइटेड नहीं रहती है, लेकिन कंपनी की ग्रोथ बहुत अच्छी है। प्रोडक्ट बेस्ट पैरासूट हर घर में उपयोग होने वाला इसका जो प्रोडक्ट है कोकोनट ऑयल, 5.81% की हिस्सेदारी इसमें है। आईटीसी बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड कंपनी है, 5.26%, टाटा कम्युनिकेशंस 4.58%, लिंडे इंडिया 4.21%, भारत फोर्ज 3.13%। तो ये टॉप 10 कंपनीज हैं, इनको मिलाकर हो जाता है 87.99, ऑलमोस्ट 88% की होल्डिंग। नहीं नहीं, इनको मिलाकर इतना नहीं होता है, इनको मिलाकर होता है 69.21%, विच इज हाई परसेंटेज, यानी कि केवल 10 कंपनी के अंदर आपने ऑलमोस्ट उनहत्तर सत्तर परसेंट पैसा लगाया हुआ है। तो ये एक प्रकार का जो है ना, इसको देखकर क्या समझ में आता है कि यही टॉप स्टॉक्स में से यदि हम इंडिविजुअल स्टॉक खरीद के अपने पोर्टफोलियो में उठाकर रख लें, जो कंपनी मुझे पसंद है, कंडीशन क्या है लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि हमें नहीं पता ये कब खरीदेंगे कब बेचेंगे, ये अपने अकॉर्डिंगली अपनी पोजीशंस को ऐड करेंगे या फिर एग्जिट हो जाएंगे वहां से। तो ये Investment करते समय इंडिविजुअल यदि कंपनी आप खरीदने जा रहे हो तो आपको सोच समझ कर एक्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। किसी म्यूचुअल फंड को हमेशा फॉलो नहीं कर सकते हो। तो इसका इक्विटी और इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स में ऑलमोस्ट 88% है। मनी मार्केट में यानी कि कैश में जो रखा हुआ है लगभग 12.01% है। जो टॉप 10 होल्डिंग्स हैं उनके अंदर 69.21% की एलोकेशन है, जो कि बहुत हाई है। 20 होल्डिंग्स जो है टॉप 20 87.89 है और 30 टॉप होल्डिंग्स जो है 87.99, यानी कि नंबर ऑफ स्टॉक्स ही कम है इसके अंदर, इसीलिए 20 तक 87.89 और 30 तक 87.99% की होल्डिंग। तो टॉप 20 के अंदर ही, ऑलमोस्ट टॉप 10 के अंदर ही मैक्सिमम जो है इक्विटी का रिटर्न यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं इनका लमसम जो दस हजार रुपए का किया उसने कितने रिटर्न दिए हैं। 6 महीने की यदि बात करते हैं, एक तरफ आपको रिटर्न मिलेंगे स्कीम के, बेंचमार्क के, निफ्टी के। तो हम रिटर्न आप देख लेना क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, मैं आपको सीधा वैल्यूएशन कितना बना है। दस हजार रुपये आपने केवल एक बार लगाए हैं तो छह महीने में स्कीम ने 12,400 बनाए हैं, बेंचमार्क ने 12,200 और निफ्टी ने 11,500, लगभग सिमिलर है, कोई खास डिफरेंस नहीं है। और कभी भी हम म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं तो छह महीने का तो मतलब ही नहीं होता। यदि आप छह महीने या दो चार साल को सोचकर म्यूचुअल फंड में निवेश करने जा रहे हो ना, प्लीज मत करिएगा।
अपना पैसा कहीं और डालिएगा मत करिएगा। कम से कम पाँच से सात आठ साल, ये भी कम समय है, दस साल से ऊपर का समय यदि आपके पास है, इतना सोचकर आप Investment कर सकते हो म्यूचुअल फंड में, तभी एंट्री करनी है, नहीं तो कोई खास फायदा होने वाला नहीं है। वाईटीडी यानी कि यील्ड टिल डेट, जो अभी financial ईयर चल रहा है, मतलब कैलेंडर ईयर चल रहा है, जैन टू जुलाई की यदि बात करें तो यहाँ पर तेरह चार सौ बनाया स्कीम ने, बारह सात सौ बेंचमार्क ने, ग्यारह पाँच सौ आपके बनाए NIFTY 50 ने। तो यहाँ पर भी कोई खास फर्क नहीं है। अब ये क्यों नहीं देखने को मिल रहा है आपको? अब रिटर्न यदि आपको दिखाऊंगा तो फर्क दिखेगा। वाईटीडी के रिटर्न देखिए 34.21% आपके जो है स्कीम ने बनाकर दिए हैं, 27.73% बेंचमार्क ने और 15.68% जो है केवल आपके निफ्टी ने निकाल कर दिए हैं। लेकिन आप वैल्यू वाइज यदि देखोगे 13,400 आपके बेंचमार्क ने, जो कि लगभग दुगने से भी ज्यादा रिटर्न निकाल कर दिए हैं आपकी स्कीम ने, लेकिन वैल्यू वाइज उधर साढ़े ग्यारह बने, इधर लगभग साढ़े तेरह, तो 2000 का फर्क देखने को मिल रहा है। इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि इक्विटी Investment है ही लॉन्ग टर्म के लिए। यदि यही पैसा आप 10-15 साल के लिए छोड़ दो तब आपको कंपाउंडिंग मतलब रिटर्न मिलते हुए ज्यादा दिखाई पड़ेंगे। यदि बात करें एक साल की तो 60%, 55%, 27% ये रिटर्न का हो गया, 16,000, 15,000, 12,000, तो यहाँ पर NIFTY 50 बहुत नीचे रह गया है। तीन साल 31%, 28%, 17%, ऑलमोस्ट 18, 22,000, 21,000, 16,000। तो बेंचमार्क तो ऑलमोस्ट नेक टू नेक है, ज्यादा फर्क नहीं है, लेकिन NIFTY 50 से तो बहुत आगे निकल गए हैं दोनों। आगे देखिए पांच साल की यदि बात करते हैं लमसम के बारे में, सैंतीस साठ, इकतीस अट्ठावन, अट्ठारह बयानवे, उनचास हजार तीन सौ छब्बीस, उनतालीस हजार चार सौ तैंतालीस। यहां पर बेंचमार्क से दस हजार रुपये ऑलमोस्ट आगे निकल गया है, क्योंकि रिटर्न भी यहां पर इकतीस अट्ठावन और सैंतीस साठ, छह परसेंट से ऊपर का डिफरेंस है, गैप है, और तेईस सात सौ चौरासी बने NIFTY 50 में। सिंस इंसेप्शन की यदि बात करते हैं तो चौदह अठहत्तर के रिटर्न दिए स्मॉल कैप, ये मिड कैप क्वांट फंड ने, और NIFTY 50 ने दिए 15.58। यहाँ पर NIFTY 50 ने रिटर्न ज्यादा बनाकर दिए हैं, क्योंकि ये 2019 से यदि बात करें जो स्कीम का इंसेप्शन हम लगाते हैं जो चेंज हुआ है, लेकिन यहाँ पर कब से दिखा रहा है, जब से इंसेप्शन हुआ है 2001 से, इसीलिए जब से क्वांट में ट्रांसफर हुआ है उसके बाद ही रिटर्न की एग्जैक्ट जर्नी जो है स्टार्ट हुई है। Quant Mutual Fund की बात करते हैं तो सिंस इंसेप्शन से यदि बात करें तो NIFTY 50 के रिटर्न आपको ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, बेंचमार्क के रिटर्न यहाँ पर मेंशन नहीं है। अब चलते हैं एसआईपी के केस में, और मैक्सिमम लोग जो है ना इंडिया के अंदर वो एसआईपी मोड पर ही निवेश करते हैं, और वो है भी one of the best investment ideally. जिनको कम मतलब सैलरी आती है या इनकम है वो मंथली हर महीने बचाकर पैसा निवेश करते हैं, सबसे बढ़िया तरीका है। तो दस हजार रुपए की एसआईपी की एक साल के अंदर एक लाख बीस हजार रुपए आपके जाएंगे। तो Quant Mid Cap Fund ने आपके बना दिए हैं एक लाख सत्तावन हजार, जो कि बासठ दशमलव अड़सठ परसेंट के रिटर्न है। साथ ही साथ बेंचमार्क ने एक लाख पचपन हजार लगभग बनाए हैं, उनसठ चौरासी के रिटर्न है, और NIFTY 50 ने एक लाख बयालीस हजार बनाए, thirty five point eight one percent के रिटर्न है। तो यहाँ पर बेंचमार्क और जो आपका ये Quant Mid Cap Fund है ऑलमोस्ट नेक टू नेक यहाँ पर रिटर्न है।
दोनों ने अच्छे जो है, हाँ गैप भी है उनसठ चौरासी और बासठ अड़सठ, तो यहाँ पर भी अच्छा खासा गैप है, लेकिन टाइम कम है तो आपको वैल्यू वाइज में इतना ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। जो इसका इंडेक्स है, मतलब बेंचमार्क है, वो है निफ्टी मिड कैप 150 TRI। तीन साल की यदि बात करें, तीन लाख साठ हजार आपकी जेब से गए। इस स्कीम ने बनाए छह लाख चालीस हजार, इकतालीस दशमलव चौबीस परसेंट के रिटर्न है। बेंचमार्क ने छह लाख बीस हजार, यहाँ भी लगभग बेंचमार्क जो है बराबर दौड़ने की कोशिश कर रहा है। लेकिन NIFTY 50 की यदि बात करें, ऑलमोस्ट आधा रह गया है, चार लाख तिरानवे हजार इक्कीस तिरसठ के रिटर्न है। पांच साल में छह लाख रुपए आपकी जेब से चले गए, सोलह लाख तेरह हजार लगभग स्कीम ने बना दिए, चालीस दशमलव चौरासी परसेंट के रिटर्न है। चौदह सैंतालीस आपके बेंचमार्क ने बना दिए, छत्तीस बारह के इसके रिटर्न है। तो यहाँ पर गैप आपको देखने को अभी मिल जाएगा। दस लाख तेईस हजार निफ्टी ने बनाए, इक्कीस बावन के यहाँ पर भी रिटर्न आपको देखने को मिल रहे हैं। सात साल में आठ लाख चालीस हजार आपकी जेब से गए, छब्बीस लाख नब्बे हजार आपके बन गए, स्कीम ने बना दिए। और जी बाईस लाख छियानवे हजार आपके बेंचमार्क ने, सोलह लाख बीस हजार आपके निफ्टी ने बना दिए। सिंस इंसेप्शन की यदि बात करें तो यहाँ पर रिटर्न फिर अगेन आपको बहुत कम दिखाई देंगे, क्योंकि वही वाली स्टोरी है कि जब से क्वांट में चेंज हुआ है, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, तब से असली रिटर्न जो है बिहेवियर यहाँ पर देखने को मिला है क्वांट के अंदर। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया है, यदि हमें लॉन्ग टर्म में पंद्रह परसेंट के रिटर्न, सोलह परसेंट के मिल जाएं, दैट इज इनफ. तीस चालीस परसेंट के रिटर्न देखकर बहुत ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है, इतने हमेशा नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो since inception as per this time frame जो 2001 से, तो यहाँ पर पैसा चला गया अट्ठाईस लाख दस हजार रुपए हमने जमा कर दिए, दस हजार रुपए के एसआईपी के हिसाब से। और यहाँ पर जो पैसा बन गया स्कीम ने, क्वांट मिड कैप ने दो करोड़ सैंतालीस लाख नब्बे हजार लगभग बना दिए, यानी कि मोटा मोटा ढाई करोड़ रुपए बनाए हैं। पंद्रह दशमलव इक्यासी परसेंट के रिटर्न मिले हैं, बेंचमार्क का डेटा नहीं है। और यही पंद्रह दशमलव चौवन परसेंट रिटर्न आपके NIFTY 50 ने ही बना कर दिए हैं। एक्सीलेंट रिटर्न है, बहुत शानदार, दो करोड़ अड़तीस लाख इसने बना दिए। ऑलमोस्ट NIFTY 50 और आपके, अ, क्वांट मिड कैप के रिटर्न लॉन्ग टर्म में सेम देखने को मिल रहे हैं। लेकिन जो निवेशक अब निवेश करेंगे उनको बेनिफिट ज्यादा मिलेगा, क्योंकि अब प्योर आप क्वांट फंड में ही निवेश कर रहे हो, तो आपका जो हिस्ट्री है वो आज से क्रिएट होगी, या फिर पिछले दो साल से पहले से कर रहे हो, चार साल से कर रहे हो, तब से क्रिएट होगी। ये तो केवल आपको समझाने के लिए, और केवल इस लाइन को समझना बहुत जरूरी है जो सिंस इंसेप्शन वाली चीज है, पंद्रह दशमलव इक्यासी परसेंट रिटर्न वाली चीज है। सात साल, पांच साल, तीन साल को देखकर अट्रैक्ट होकर निवेश करने की जरूरत नहीं है, नहीं तो आप नुकसान में अपना पैसा निकाल लोगे, जो कि आपके लिए बहुत नुकसान का सौदा साबित हो सकता है म्यूचुअल फंड, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं सब कुछ समझ में आ गया होगा। इस डेटा को देखने के बाद मुझे तो कुछ ऐसा लगा नहीं है कि पिछले छह महीने से जो कहानी अभी चेंज हुई है, जो फ्रंट रनिंग की न्यूज़ इधर आई है, कुछ भी इंपैक्ट यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है। और उसका इंपैक्ट क्यों नहीं देखने को मिलेगा? जो फ्रंट रनिंग होती है तो उसका मतलब क्या है कि जो अंदर के लोग थे, एम्प्लॉइज थे, उनको पता था कि हमारी कंपनी, हमारी स्कीम, क्वांट म्यूचुअल फंड ये ये स्टॉक में पैसा लगाने वाला है इस महीने। मान लीजिए अगस्त में किसी एक्स वाई जेड कंपनी के हम लोग इतने शेयर खरीदने जा रहे हैं, मुझे पता है I am a fund manager, ऐसा समझ लीजिए, या फिर आप हो, आपको पता है, तो मैं क्या करूंगा, अपने घर वालों से, रिश्तेदारों को, मित्रों को बोल दूंगा, क्योंकि मैं अपने डीमैट अकाउंट से खरीदूंगा तो बहुत जल्दी ट्रैक कर लिया जाऊंगा और बहुत जल्दी एलिगेशंस प्रूव कर दिया जाएगा। लेकिन किसी मित्र को या रिश्तेदार को, घर वाले को बताऊंगा, उनके डीमैट अकाउंट से वही सेम कंपनी के स्टॉक में पहले खरीदवा दूंगा, जब म्यूचुअल फंड हाउस खरीदेगा उससे पहले खरीदवा दूंगा, क्योंकि वो हमेशा लोअर प्राइस पर खरीदने की कोशिश करते हैं। तो वहां पर जो मैंने खरीदा उस पर भी मुझे अच्छा खासा बेनिफिट होगा, क्योंकि जब म्यूचुअल फंड बहुत लाखों करोड़ों में शेयर्स खरीदेगा तो उस कंपनी में डिमांड बढ़ेगी, तो उसका प्राइस ऊपर जाएगा और उसी को देखकर बाकी रिटेल इन्वेस्टर भी उसमें पैसा लगाते हैं। तो ये पूरी कहानी होती है। तो ये कहानी म्यूचुअल फंड को नुकसान कम पहुंचाएगी एज ए, मतलब कुछ अगर अंदर कुछ और खाते नहीं चल रहा है, कुछ गड़बड़ बड़ी नहीं है, तो ये पूरी कहानी है। तो इससे तो कोई म्यूचुअल फंड की परफॉर्मेंस पर फर्क पड़ते हुए मुझे दिखाई नहीं दे रहा, और यदि पड़ती है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है। और ऐसा बाकी की म्यूचुअल फंड एएमसीज के साथ भी हो चुका है, वो मैं डेटा आपके साथ पहले भी शेयर कर चुका हूं। तो आपके क्या व्यूज हैं Quant Mutual Fund को लेकर, क्वांट मिड कैप को लेकर? क्या आप करने वाले हो, क्या नया निवेश करने वाले हो, क्या पुराना निवेश कंटिन्यू करने वाले हो? यदि आपको उचित लगे कमेंट करके बता सकते हो। मिलते हैं कल फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, राम राम।